कैसे हो आप? जेके भाई मास्टर सन्नी चैनल में आपका स्वागत है। आज की ब्रेकिंग न्यूज़ आप हम आपको बताने जा रहे हैं, दसवीं और बारहवीं वालों के लिए परीक्षा व दाखिलों को लेकर विद्यार्थी परेशान, कैसे लॉकडाउन ने आपकी परेशानी को बढ़ा दिया है। चलते हैं वीडियो के माध्यम से आपको बताएँगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। परीक्षा और दाखिले को लेकर छात्र चिंतित। लॉकडाउन के तीसरे चरण की घोषणा के साथ ही परीक्षा परिणाम और दाखिले को लेकर छात्रों की चिंता बढ़ गई है। बारहवीं की बारहवीं के छात्र हो या स्नातक तृतीय वर्ष के छात्र, स्थिति स्पष्ट नहीं होने के कारण इनकी चिंता बढ़ गई है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सहित अन्य बोर्ड और राजधानी के विश्वविद्यालयों के निर्देश या छा, का छात्रों को इंतजार है। रोहिणी में रहने वाले मनीष के बारहवीं के कई पेपर बाकी है। मनीष का कहना है कि कब परीक्षा होगी, अब पर, कब परिणाम आएँगे और मैं किसी विश्वविद्यालय में दाखिले के लिए आवेदन करूँगा, इसे लेकर संशय है। बीए तृतीय वर्ष की पढ़ाई कर रहे छात्र मधुप का कहना है कि परीक्षा के लिए डीयू के डीयू ने आवेदन फॉर्म भरवाया है, लेकिन अब तीसरे लॉकडाउन के परीक्षा में देरी होगी। लॉकडाउन और कोरोना के कारण मन में एक संशय भी है। पहले जिस उत्साह से पढ़ाई कर रहे थे, अब अनिश्चितता के कारण उस उत्साह से पढ़ाई नहीं हो पा रही है। हालाँकि किसी भी विषय में कोई दिक्कत हो रही है तो शिक्षक सहयोग कर रहे हैं। समिति का गठन। डीयू छात्र संघ ने छात्रों की मांग मानव संसाधन विकास मंत्रालय और दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति समक्ष प्रस्तुत करने के लिए समिति का गठन किया है। समिति का नाम students committee for recommendation and examination है। तिथि घोषित करेगा डीयू। लॉकडाउन के तीसरे चरण की घोषणा के बाद डीयू में दाखिला समिति बैठक कर आगे की योजनाएँ पर चर्चा करेगी। एक डीयू अधिकारी ने बताया कि डीयू में दाखिला लेने वालों में बड़ी संख्या उन छात्रों से की है जो CBSE बोर्ड से उत्तीर्ण होते हैं। दाखिले तक उनका बारहवीं का परिणाम आना आवश्यक है।